हेलो मैं फ्रेंड्स आज हम जो स्टिच बना रहे हैं वो एक स्टिच की बहुत सरी वेरियेशन हैं तो सबसे पहला जो कलर में इसमें यूज कर रही हूं वो यह DMC थ्रेड्ड है और इसका नंबर 210 और इसकी में 3 स्टिच यूज कर रहे हैं यह फ्लावर की शेप के साथ सथ हम इसका स्टिच लेंगे अगर यहां से हम लंबा लेंगे यहां से हम शॉट स्टिच करेंगे इसका इस स्टिच के लिए आप कोई सी भी रेगुलर नीडल जो है आपके पास वह आप यूज कर सकते हैं झाल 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 अब जो दूसरा शेड हम लगाने लगें वह DMC का ही है और उसका नंबर है 333 और मैं 3 स्ट्रेंड सी इसकी यूज करें और यह रेगुलर वादी नीडल है यहां तक हमने यह स्टिच ले लिया अब इसे हम यहां अंदर तक ले जाएंगे इसकी झाल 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 यह इस साइट से आपने स्टार्ट करना है उसी होल में से आपने यूँ गजारना है इसे अब ऐसे इसके साइट साथ हम जाएंगे झाल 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 इसे हम stem stitch के साथ बनाएंगे ठीक है और ये बरी चीज सेम हम इसी तरीके से इसी वले stitch के साथ बनाएंगे